हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं sadhana Pandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं बात करने वाली हूँ रक्षाबंधन के बारे में। रक्षाबंधन से जुड़े हुए जितने सारे प्रश्न आ रहे हैं उन सभी प्रश्नों का जवाब आप इस वीडियो में जानेंगे। और इस बार का रक्षाबंधन बहुत अधिक दुविधा युक्त है, यानी कि बहुत ज़्यादा संशय की स्थिति बनी हुई है कि रक्षाबंधन का त्यौहार हम 11 अगस्त को मना लें या फिर 12 अगस्त को मना लें। तो ये सारा संशय आपका इस वीडियो में दूर होगा। और दोस्तों, साथ साथ दो महत्वपूर्ण चीज़ें भी आपको बताऊंगी। एक तो ये कि रक्षाबंधन की थाली में कौन कौन सी वो महत्वपूर्ण चीज़ यदि भाई रख लेता है या फिर बहन रख लेती है तो निश्चित रूप से दोनों के भाग्य में वृद्धि होगी, भाग्योदय होगा। तो ये कर लीजिएगा। दूसरी चीज़ है दोस्तों कि रक्षाबंधन के दिन पूरे दिन भद्राकाल है, आप सभी जानते होंगे, क्योंकि ये जैसा कि मैंने बताया संशय की स्थिति बनी हुई है। तो ऐसे में क्या सूर्यास्त के बाद रक्षाबंधन करना शुभ है, अशुभ है, क्या है, तो इस सब जानकारी जो है आप लेंगे। चलिए अब बात कर लेते हैं रक्षाबंधन हमारा किस दिन है। तो देखिए, रक्षाबंधन आपका किस दिन है ये सभी जानते हैं कि 11 अगस्त को सुबह दस बजकर उनतालीस मिनट पर रक्षाबंधन यानी कि सावन की पूर्णिमा शुरू हो जा रही है। 12 अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच मिनट पर समाप्त हो जाएगी। ऐसे में 11 अगस्त के दिन ही rakhi का त्यौहार मनाया जाएगा। क्यों? क्योंकि इस दिन भद्रकाल सुबह से ही शुरू हो जाएगा और रात को आठ बजकर इक्यावन मिनट पर समाप्त होगा। भद्रकाल यानी कि वही भद्राकाल जो कि सुबह से ही शुरू हो जा रहा है और रात को आठ बजकर इक्यावन मिनट पर समाप्त हो जा रहा है। तो कुछ बहनों का प्रश्न है कि क्या हम सूर्यास्त के बाद rakhi बांध सकते हैं या नहीं। तो देखिए, सूर्यास्त के बाद rakhi बांध सकते हैं या नहीं, ये आपका प्रश्न बिल्कुल जायज़ है, लेकिन समस्या यह है कि दूसरा कोई मुहूर्त, दूसरा कोई समय है ही नहीं हमारे पास, इसलिए इसी समय को ज्योतिष शास्त्र सर्वश्रेष्ठ समय मान रहा है और इसी समय काल के अंदर आप जो है रक्षाबंधन कर लें, यानी कि 11 तारीख को रात को आठ बजकर इक्यावन मिनट के बाद आप रक्षाबंधन कर लें। बहुत देर रात तक रक्षाबंधन करना शुभ नहीं माना जाता है। वैसे तो सूर्य उदय होने के बाद ही रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाना चाहिए, लेकिन स्थितियां जैसी रहें उस अनुसार ही कार्य करना चाहिए। यदि 12 तारीख को यानी 12 अगस्त को आप रक्षाबंधन का पर्व मनाना चाहते हैं तो 12 अगस्त को सुबह सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक ही ये पर्व मनाया जा सकेगा। इस काल, इस अवधि के दौरान यदि आप कर सकें तो आप 12 अगस्त को भी रक्षाबंधन मना लें, लेकिन शांति से और बहुत ही प्रेम से आप जो है 11 तारीख को रात्रि को ही रक्षाबंधन मनाएं, क्योंकि जैसी परिस्थिति होती है उसी अनुसार जो है कार्य किया जाता है। अब चलिए बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें रक्षाबंधन की थाली में ज़रूर रखनी चाहिए। भाई को तिलक करने के लिए रोली तो हम सभी रखते हैं, अक्षत रखते हैं, लेकिन एक चीज़ और समझिए, जिस थाली में आप भाई को rakhi बांधने के लिए जो थाली तैयार कर रहे हैं उसी में आप मीठा ज़रूर रखें। बहुत सारी बहनें अलग से मीठा रखती हैं, लेकिन रक्षाबंधन की थाली का बहुत महत्व है। देखिए, साधारण तो कहा जाता है रक्षाबंधन एक छोटा सा पर्व है जिसे भाई बहन मनाते हैं, लेकिन ये पर्व छोटा नहीं है, ये बहुत बड़ा पर्व है। शास्त्रों में इस पर्व की महिमा बताई गई है कि माता लक्ष्मी ने भी रक्षाबंधन किया था राजा बलि को। और दूसरी चीज़ है कि एक जगह पे और आता, मतलब कई स्थानों पे ये वर्णन आता है रक्षाबंधन का। और एक चीज़ और देखी जाती है कि जब राजा महाराजा किसी बड़े युद्ध में जाते थे तो उससे पूर्व उनकी रानियाँ उन्हें तिलक करके रक्षा बांधती थी और दूसरी चीज़ को उन्हें आरती उतारती थी। ऐसा क्यों होता था? ऐसा उनकी कुशलता के लिए किया जाता था। कुशलता के लिए इसलिए किया जाता था कि वो जब लंबे युद्ध के बाद विजयी होकर आए, ऐसा इसलिए किया जाता था। तो दोस्तों ये परंपरा बहुत पुरानी है और कहा जाता है कि इस परंपरा को करने से भाई जो है अपनी बहन के प्रति कृतज्ञ होता है और साथ साथ भाई बहन का प्रेम अटूट होता है। भाई अपनी बहन के रक्षा करने का वचन भी बहन को देता है। तो ये सारे जो नियम है वो आप सभी को पता है। और एक महत्वपूर्ण चीज़ जो है वो रख लीजिएगा। पहली चीज़ तो यह है कि आप जो है जो भी चीज़ें रखते हैं उसके साथ साथ जो मिठाई होगी, कुछ भी मीठा रख सकते हैं, लेकिन वो थाली में ही रखें, कटोरी में प्लेट में करके उसी थाली में रखें जो थाली आपने तैयार किया है। दूसरी चीज़ आरती। आरती उतारने का जैसा कि मैंने बताया, भाई की दीर्घायु के लिए और उनकी उन्नति के लिए बहन को भाई की आरती रक्षाबंधन के पूर्व उतारनी बहुत ज़्यादा आवश्यक होती है। अब अगली चीज़ और बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है पानी वाला नारियल। आप जानते हैं नारियल के बिना ना कोई हमारा त्यौहार पूरा होता है, ना ही व्रत, ना ही कोई अनुष्ठान। पानी वाला नारियल बेहद शुभ माना जाता है, पूर्णता की निशानी मानी जाती है। तो एक नारियल रख लें और यदि आपसे छोटा भाई है तो आप भाई को नारियल दें, या फिर भाई वही नारियल उठाकर आपको दे सकता है, बाद में इसे आप तोड़कर अपने प्रयोग में ला सकते हैं। लेकिन नारियल आपकी थाली में रखना बेहद शुभ होता है, भाई बहन के भाग्योदय का कारक बन जाता है। तो आप भी रक्षाबंधन की थाली में ये तीन चीज़ें ज़रूर रख लीजिएगा, मीठा और आरती, आरती जिससे आप भाई की आरती करेंगे, और एक पानी वाला नारियल रख दीजिएगा। अब दोस्तों एक चीज़ और बताऊंगी आपको कि रक्षाबंधन के समय बहनें तीन चीज़ें ज़रूर ध्यान रखें, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। rakhi बांधते समय भाई का मुंह जो है वो पूर्व दिशा में होना चाहिए और बहन का मुंह पश्चिम दिशा में होना चाहिए, इसी चीज़ का ध्यान रखें। अन्य किसी दिशा में रक्षाबंधन करना बहुत अधिक शुभ नहीं माना जाता है, लेकिन भाई का मुंह जो है आप पूर्व दिशा में करा लें, खुद का मुंह पश्चिम दिशा में करा लें, इस तरह से बैठकर आप रक्षाबंधन करें। और दोस्तों इंस्टा पे, फेसबुक पे मुझे फॉलो करना चाहें तो कर सकते हैं, मेरा नंबर है जिस पे किसी भी प्रकार की ज्योतिषीय सलाह लेनी हो, कुंडली वगैरह दिखाना हो, दिखा सकते हैं। और वीडियो कैसी लगी ये बताइएगा ज़रूर, अच्छी लगती है तो लाइक किया करें, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। हाँ, अब मैं बात कर रही थी कि पूर्व दिशा में मुंह भाई का करा लें और पश्चिम में बहन का।
Rakshabandhan के समय भाई बहन दोनों दोनों एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखें कि काले या नीले वस्त्र पहनकर रक्षाबंधन बिल्कुल भी न करें। रक्षाबंधन करते समय आपके पास जिस किसी रंग के कपड़े हों आप आराम से पहने, लेकिन काले और नीले वस्त्रों से परहेज करें। काले नीले वस्त्र शुभता की निशानी नहीं माने जाते हैं। अगली चीज़ है दोस्तों जो कि आपको ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि रक्षाबंधन करते समय भाई और बहन दोनों का सिर ढका हुआ होना चाहिए। शास्त्रों में बताया गया है कि जब आप कोई पूजा पाठ करते हैं, कोई शुभ कर्म करते हैं, उस समय सिर के माध्यम से ऊर्जा जो है ऊपर न चली जाए, ब्रह्मांड में न चली जाए। इस कारण सिर को ढक कर कोई भी पूजा पाठ या धार्मिक अनुष्ठान करने के बारे में सलाह दी गई है। तो रक्षाबंधन भी एक धार्मिक अनुष्ठान माना जाता है, इसलिए रक्षाबंधन करते समय भाई बहन दोनों का सिर ढका हुआ होना चाहिए। यदि ऐसा है कि आपके भाई के पास कोई भी तौलिया रुमाल नहीं है उस समय जिस समय आप रक्षाबंधन कर रही हैं, तो सिर के ऊपर कम से कम अपनी एक हथेली ही भाई लगा लें, लेकिन ऐसा करके ही रक्षाबंधन कराएं, ये बेहद शुभ होता है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी बताइएगा ज़रूर, अच्छी लगती है तो लाइक किया करें। पूरे दिन भद्रा है, गलती से भी आप भद्रा काल में रक्षाबंधन मत कीजिएगा, क्योंकि भद्रा का बहुत ज़्यादा दुष्परिणाम होता है। भाई का मतलब कि ऐसी शास्त्रों की मान्यता है कि सुपनखा ने रावण को इसी काल में तिलक कर रक्षाबंधन किया था, पूरे रावण कुल का सत्यानाश हो गया था। इस कारण इस समय का ध्यान रखिएगा और रात्रि के समय जो नौ बजकर इक्यावन मिनट के बाद ही आप रक्षाबंधन कीजिएगा। तो चलिए पूरे margdarshan परिवार में जितने भी भाई बहन हैं सबको रक्षाबंधन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और यदि वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर दिया करें दोस्तों, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लें इस तरह की जानकारियों के लिए। और यदि आपको लगे कि अन्य किसी के मन में इस तरह की संशय दुविधा की स्थिति है तो आप उन्हें इस वीडियो को भेज सकते हैं। मिलती हूँ इसी तरह की वीडियो के साथ, धन्यवाद।